Hello guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? सो, दोस्तों आज इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ Indian wedding guest makeup look. बहुत ही इजी है, टीनेजर्स के लिए बेस्ट makeup look होने वाला है। तो वीडियो को पूरा देखना, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना। तो सबसे पहले आपको अपना स्किन केयर रूटीन करना है। जो भी आप अपना स्किन केयर रूटीन में यूज़ करते हो, रोज़ वाटर या टोनर या फिर कोई भी अच्छा मॉइस्चराइज़र आपको यूज़ कर लेना है। देन उसके बाद आपको अपना सबसे पहले आई मेकअप करना है। तो सबसे पहले यहाँ पर आप कोई भी you know foundation use कर सकते हो, कंसीलर यूज़ कर सकते हो। मैं यूज़ कर रही हूँ मियॉन का फाउंडेशन स्टिक, बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में आपको मिल जाएगा, इसलिए मैं यूज़ कर रही हूँ इसे। बहुत ही अच्छा है, फुल कवरेज देता है आपको। उसके बाद आपको कोई भी एक ब्यूटी ब्लेंडर लेना है या ब्रश लेना है, उससे अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। ब्यूटी ब्लेंडर यूज़ कर रही हो तो उसको थोड़ा सा आपको हल्का सा गीला कर लेना है, उसके बाद यूज़ करना है, ठीक है। फिर उसके बाद हम यहाँ पर यूज़ करेंगे लूज़ पाउडर। यहाँ पर मैं लूज़ पाउडर यूज़ कर रही हूँ लैक्मे का। आ, फिर उसके बाद यहाँ पर मेरे पास है ब्यूटी ग्लेज की आई शेडो पैलेट। तो सबसे पहले मैं अपनी आ, मतलब क्रीज लाइन पे अप्लाई करूँगी ट्रांजिशन शेड। मैं हाफ हाफ लिड पे अप्लाई करूँगी, ठीक है। देन उसके बाद मैं अपनी दूसरी आ, मतलब आइज़ की हाफ लिड पे अप्लाई कर लूँगी। मैं हाफ हाफ करके मतलब अप्लाई करूँगी। उससे ना मैं दो कलर्स का you know transition बनाना चाह रही थी, तो एक हद तक बन भी गया था। बाकी आप लोग कमेंट डाउन करके बताना आपको ये आई makeup look कैसा लगा। वैसे तो बहुत ही ईजी है। तो यहाँ पर मैंने पहले लाइट ऑरेंज शेड लिया था, देन उसके बाद थोड़ा सा मैंने डार्कर लिया, ठीक है। उससे अच्छे से मैं अपनी क्रीज लाइन को you know अच्छे से मतलब ब्लेंड कर रही हूँ। आपको अच्छे से ब्लेंडिंग प्रोसेस बहुत लंबा होता है दोस्तों, इतना मतलब आपको एटलीस्ट पाँच से छः मिनट तक ब्लेंडिंग करना है। उससे आपका क्या होता है, आ, बहुत ही अच्छा फ्लॉलेस आपका आई मेकअप दिखता है, ठीक है। तो अच्छे से मैं यहाँ पर ब्रश की हेल्प से ब्लेंड कर रही हूँ, आप देख सकते हो बहुत ही अच्छे से मैं काफ़ी देर तक ब्लेंड कर रही थी। आप देख सकते हो फाइनल लुक मेरा ब्लेंडिंग के बाद ये था, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर मैंने ऑरेंज शेड लिया जो कि था शिमरी, ठीक है। बहुत शिमर थी उसमें, बहुत ही लाइट लाइट, बहुत ही प्यारा लग रहा था दोस्तों। तो उसको मैंने अपनी लिड पे अप्लाई किया with the help of fingers, मैंने फिंगर्स की हेल्प से अप्लाई किया है। देन उसके बाद मैं आउटर वी पे अप्लाई कर रही हूँ लाइट पर्पल शेड, बहुत ही अच्छा ये पर्पल शेड है इसका, आप देख सकते हो। पहले मैं आउटर वी पे अप्लाई कर रही हूँ, फिर उसके बाद मैं अपनी you know purple जो शेड था वो मैं अपनी पूरी लिड पे अप्लाई कर रही हूँ। आप देख सकते हो बहुत ही प्यारा शेड आया है ये सारा। मतलब जितना भी मैंने शिमरी यूज़ किया है ना, उसमें अपनी मैंने फिंगर टिप्स की ही हेल्प से आ, मतलब यूज़ किया है, कोई ब्रश नहीं किया। आप देख सकते हो मेरा आई मेकअप पूरा हो चुका था। देन उसके बाद मैं वाटर लाइन पे मतलब डार्क पर्पल शेड अप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। यहाँ पर आप चाहो तो ब्लैक भी यूज़ कर सकते हो, बट ये पर्पल के साथ बहुत प्यारा लग रहा था। तो यहाँ पर मेरा आई makeup look पूरा हो गया था। Then उसके बाद मैं अपने इनर कॉर्नर्स को हाईलाइट कर रही थी। इससे आपकी जो आइज़ होती हैं बहुत ही ब्यूटीफुल लगती हैं एंड काफ़ी बड़ी भी लगती हैं। तो आप हाईलाइटर ज़रूर अप्लाई किया करो। Then उसके बाद मैं हाईलाइट अप्लाई कर लूँगी ब्रोज़ के नीचे, ठीक है। फिर उसके बाद यहाँ पर मैं अप्लाई करूँगी मतलब अपनी आईब्रोज़ को सेट कर लूँगी। यहाँ पर जो मेरे पास पेंसिल है, आईब्रो पेंसिल है, वो है ब्राउन शेड स्विस ब्यूटी का ये पेंसिल है। बहुत ही अफोर्डेबल प्राइसेस में आपको ये नायका से मिल जाएगा। मैं अच्छे से अपनी मतलब आईब्रोज़ को फिल कर लूँगी। बहुत ही अच्छी आईब्रो पेंसिल है, ब्राउन शेड है, पर इसके काफ़ी शेड्स आते हैं, you know grey भी आता है, ब्लैक भी आता है, तो आप जो भी यूज़ करना चाहो वो कर सकते हो, बट मुझे ब्राउन पसंद है तो मैं ब्राउन यूज़ करती हूँ, ठीक है। अच्छे से मैं अपनी आई मतलब लैशेज़ को, अब आईब्रोज़ को अच्छे से सेट करने के बाद मैं काजल अप्लाई कर रही हूँ। यहाँ पर जो मैं काजल अप्लाई कर रही हूँ वो है एन वाई बे का गोल्डन काजल। बहुत ही प्यारा लगता है ये गोल्डन काजल, आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई करना। गोल्डन काजल बहुत ही अच्छा लगता है, ठीक है। यहाँ पर मैं अप्लाई कर रही हूँ आईलाइनर, पेन आईलाइनर था दोस्तों। यहाँ पर ये जो आईलाइनर की जो क्लिप है वो मैं सिर्फ आपको आधी ही दिखा पाऊँगी, बाकी डिलीट हो गई, खो गई, मिल ही नहीं रही है मुझे, ठीक है। तो मैं आईलाइनर अप्लाई कर लिया था। उसके बाद मैं अपना you know Pond's BB cream use कर रही हूँ। यहाँ पर मैंने फाउंडेशन यूज़ नहीं किया, मुझे आज अपना जो मेकअप था वो पॉन्ड्स बीबी क्रीम से ही करना था। बहुत ही अच्छा ये पॉन्ड्स बीबी क्रीम है, टीनेजर्स के लिए बेस्ट बेस्ट बीबी क्रीम है। अगर आप बिगनर हो, शुरू किया है अभी आपने मेकअप स्टार्ट करना, तो आप इस क्रीम को ज़रूर ट्राई करना, ठीक है। फिर यहाँ पर मैं अपना कॉन्टोरिंग कर रही हूँ दोस्तों। Then उसके बाद मैं ब्लशर अप्लाई करूँगी। ब्लशर के लिए सिर्फ आपको स्लाइड स्लाइड करना होता है, बहुत ही अच्छा उससे लुक आता है। Then उसके बाद मैं अपने चिक बोन्स पे हाईलाइटर अप्लाई कर लूँगी, bridge of the nose, cupid bow. Then उसके बाद मैं अपना लास्टली अप्लाई करूँगी फेसेस कनाडा का फिक्सर, मेकअप फिक्सर। Then उसके बाद मैंने अपने लिप्स पे अप्लाई किया कॉम्पैक्ट पाउडर। उससे क्या होता है, आपकी जो लिप्स का शेड होता है, जो भी आप लिपस्टिक अप्लाई करोगे वो बहुत पिगमेंटेटेड हो जाती है, बहुत ही अच्छी लगती है। तो यहाँ पर मैं अपनी लेक लिप पेंसिल अप्लाई कर रही हूँ। इससे मैं अपने लिप्स को आ, मतलब शेप दूँगी, बहुत ही अच्छा शेप आता है इससे। आप लोग ज़रूर इसको ट्राई करना एक बार। Then उसके बाद यहाँ पर मैं यूज़ कर रही हूँ मैक की लिपस्टिक। ये है थोड़ा डार्क पिंक में आता है ये कलर एंड बहुत ही मैट है, बहुत ही प्यारा शेड है, इसको आप ज़रूर ट्राई करना। एंड ये मेरे आउटफिट में भी मतलब मैच कर रहा था। और then उसके बाद मैं कॉम्पैक्ट पाउडर से हल्का सा सेट कर लूँगी अपने लिप्स के पास, आप देख सकते हो। Then lastly मैं अप्लाई करूँगी मस्कारा। ये है मैबलिन का क्लॉसर वाटरप्रूफ मस्कारा, बहुत ही अच्छा है।
वो आपको ज़रूर इसको ट्राई करना चाहिए, ज़्यादातर लोगों के पास हो गई, ठीक है। फिर उसके बाद मैं अपना हेयर स्टाइल बनाने की कोशिश कर रही थी, जो कि बन ही नहीं पा रहा था, फिर भी मतलब मैं ट्राई करे जा रही थी। आप देखना, बताना, वैसे तो मैं हेयर स्टाइल में कुछ मतलब ऐसी मतलब वो नहीं हूँ परफेक्ट, देन फिर भी मेरा ये फाइनल हेयर स्टाइल बन गया था। सो ये है मेरा फाइनल लुक। आई होप आपको मेरा ये लुक पसंद आए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye.